C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय ग्यारह, क्षेत्रमिति। पृष्ठ संख्या एक सौ पचानवे, ग्यारह दशमलव आठ, घन, घनाभ और बेलन का आयतन। एक त्रिविमीय वस्तु द्वारा घिरी हुई जगह उसका आयतन कहलाता है। अपने आसपास की वस्तुओं के आयतन की तुलना करने का प्रयत्न कीजिए। उदाहरणतः, किसी कमरे के अंदर रखी हुई अलमारी की तुलना में कमरे का आयतन अधिक है। इसी प्रकार आपके पेंसिल बॉक्स का आयतन इसके अंदर रखे पेन और मिटाने वाली रबर के आयतन से अधिक है। क्या आप इनमें से किसी भी वस्तु का आयतन माप सकते हैं? स्मरण कीजिए, हम किसी क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए वर्ग इकाई का उपयोग करते हैं। यहाँ हम ठोस का आयतन ज्ञात करने के लिए घन इकाई का उपयोग करेंगे, क्योंकि घन सबसे अधिक सुविधाजनक ठोस आकार हैं। ठीक उसी प्रकार जैसे किसी क्षेत्र का क्षेत्रफल मापने के लिए वर्ग सबसे अधिक सुविधाजनक आकार है। क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए हम क्षेत्र को वर्ग इकाइयों में विभाजित करते हैं। इसी प्रकार किसी ठोस का आयतन ज्ञात करने के लिए हमें उस ठोस को घन इकाइयों में विभाजित करने की आवश्यकता है। विचार कीजिए कि निम्नलिखित ठोसों में से प्रत्येक का आयतन आठ घन इकाई है। आकृति ग्यारह दशमलव चार दो पर गौर कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव चार दो। यहाँ पर कुछ ठोस बने हैं जिनका आयतन आठ घन इकाई है। पृष्ठ संख्या एक सौ छियानवे। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि किसी ठोस का आयतन मापने के लिए हम उसमें स्थित घन इकाइयों को गिनते हैं। एक घन सेंटीमीटर बराबर है एक सेंटीमीटर गुणा एक सेंटीमीटर गुणा एक सेंटीमीटर बराबर है एक सेंटीमीटर घन बराबर है दस मिलीमीटर गुणा दस मिलीमीटर गुणा दस मिलीमीटर बराबर है रिक्त स्थान मिलीमीटर घन। एक घन मीटर बराबर है एक मीटर गुणा एक मीटर गुणा एक मीटर बराबर है एक मीटर घन बराबर है रिक्त स्थान सेंटीमीटर घन।
एक घन मीटर बराबर है एक मिलीमीटर गुणा एक मिलीमीटर गुणा एक मिलीमीटर बराबर है एक मिलीमीटर घन बराबर है शून्य दशमलव एक सेंटीमीटर गुणा शून्य दशमलव एक सेंटीमीटर गुणा शून्य दशमलव एक सेंटीमीटर बराबर है रिक्त स्थान सेंटीमीटर घन। अब हम घनाभ, घन और बेलन का आयतन ज्ञात करने के लिए कुछ व्यंजक यानी सूत्र ज्ञात करते हैं। आइए प्रत्येक ठोस पर एक-एक करके चर्चा करते हैं। ग्यारह दशमलव आठ दशमलव एक समान आकार यानी प्रत्येक घन की लंबाई समान वाले 36 घन लीजिए। एक घनाभ बनाने के लिए उन्हें व्यवस्थित कीजिए। आप इन्हें अनेक रूपों में व्यवस्थित कर सकते हैं। निम्नलिखित सारणी पर विचार कीजिए और रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें चार पंक्तियाँ और पाँच स्तंभ हैं। स्तंभ इस प्रकार हैं: घनाभ, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, L गुणा B गुणा H बराबर है V। पंक्ति एक, आकृति एक, बारह यूनिट्स लंबाई, तीन यूनिट्स चौड़ाई, एक यूनिट ऊंचाई। बारह, तीन, एक, बारह गुणा तीन गुणा एक बराबर है छत्तीस। आकृति दो, छह लंबाई, तीन चौड़ाई, दो ऊंचाई। रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। पंक्ति तीन, आकृति तीन, नौ लंबाई, चार ऊंचाई, एक चौड़ाई। रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। पंक्ति चार, आकृति चार, छह लंबाई, छह चौड़ाई, एक ऊंचाई। रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। आप क्या समझते हैं?
पृष्ठ संख्या एक सौ सत्तानवे। क्योंकि इन घनाभों को बनाने के लिए हमने 36 घनों का उपयोग किया है, इसलिए प्रत्येक घनाभ का आयतन 36 घन इकाई है। इसके अतिरिक्त प्रत्येक घनाभ का आयतन उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई के गुणनफल के समान है। उपर्युक्त उदाहरण से हम कह सकते हैं कि घनाभ का आयतन बराबर है L गुणा B गुणा H। क्योंकि L गुणा B आधार का क्षेत्रफल है, इसलिए हम यह भी कह सकते हैं कि घनाभ का आयतन बराबर है आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई। इन्हें कीजिए। एक कागज की शीट लीजिए और इसके क्षेत्रफल को मापिए। इसी के समान आकार वाली कागज की शीटों का ढेर लगाकर एक घनाभ बनाइए। आकृति 11.43 पर गौर कीजिए। आकृति 11.43 यहाँ पर कागजों को मिलाकर एक ढेर बनाया गया है। इस ढेर की ऊंचाई मापिए। शीट के क्षेत्रफल और शीटों की ऊंचाई का गुणनफल ज्ञात करते हुए घनाभ का आयतन ज्ञात कीजिए। यह क्रियाकलाप इस विचार को दर्शाता है कि ठोस के आयतन का निगमन इस विधि से भी किया जा सकता है। यदि किसी ठोस का आधार और शीर्ष सर्वांग सम हैं और एक दूसरे के समांतर हैं और इसके किनारे आधार पर लंब हैं। क्या आप ऐसी वस्तुओं के बारे में सोच सकते हैं जिनका आयतन इस विधि का उपयोग करते हुए ज्ञात किया जा सकता है? प्रयास कीजिए। निम्नलिखित घनाभों आकृति 11.44 पर गौर कीजिए का आयतन ज्ञात कीजिए। आकृति 11.44 यहाँ पर एक घनाभ बना है जिसकी लंबाई 8 सेंटीमीटर, चौड़ाई 3 सेंटीमीटर और ऊंचाई 2 सेंटीमीटर है। इसके बाद एक घनाभ बना है जिसके आयतन का क्षेत्रफल 24 मीटर वर्ग है और ऊंचाई 3 सेंटीमीटर है। 11.8.2 घन घनाभ का एक अनोखा यानी विशेष उदाहरण है जिसमें L बराबर है B बराबर है H, अतः घन का आयतन बराबर है L गुणा L गुणा L बराबर है L घन। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित घनों का आयतन ज्ञात कीजिए। A 4 सेंटीमीटर भुजा वाला, B 1.5 मीटर भुजा वाला।
इन्हें कीजिए। समान आकार वाले चौंसठ घनों को जितने रूपों में आप व्यवस्थित कर सकते हैं, उतने रूपों में व्यवस्थित करते हुए घनाभ बनाइए। प्रत्येक रूप का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। क्या समान आयतन वाली ठोस आकृतियों का पृष्ठीय क्षेत्रफल समान होता है? सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक कंपनी बिस्कुट बेचती है। बिस्कुटों को पैक करने के लिए घनाभाकार डिब्बों का उपयोग किया जा रहा है। डिब्बा ए तीन सेंटीमीटर गुणा आठ सेंटीमीटर गुणा बीस सेंटीमीटर, डिब्बा बी चार सेंटीमीटर गुणा बारह सेंटीमीटर गुणा दस सेंटीमीटर। पृष्ठ संख्या एक सौ अट्ठानवे। डिब्बे का कौन सा आकार कंपनी के लिए आर्थिक दृष्टि से लाभदायक रहेगा? क्यों? क्या आप ऐसी किसी और आकार यानी विमाय के डिब्बे का सुझाव दे सकते हैं जिसका आयतन इनके समान हो परंतु इनकी तुलना में आर्थिक दृष्टि से अधिक लाभदायक हो? ग्यारह दशमलव आठ दशमलव तीन बेलन। हम जानते हैं कि घनाभ का आयतन उसके आधार के क्षेत्रफल और ऊंचाई का गुणनफल ज्ञात करते हुए ज्ञात किया जा सकता है। क्या इसी प्रकार हम बेलन का आयतन ज्ञात कर सकते हैं? घनाभ की तरह बेलन में भी एक आधार और शीर्ष होता है जो एक दूसरे के सर्वांगसम और समांतर होते हैं। घनाभ की तरह इसका वक्र पृष्ठ आधार पर लंब होता है। इसलिए घनाभ का आयतन बराबर है आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई बराबर है L गुणा B गुणा H बराबर है एल बी एच। बेलन का आयतन बराबर है आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई बराबर है पाई आर वर्ग गुणा एच बराबर है पाई आर वर्ग एच। यहाँ पर एक घनाभ बना है जिसकी ऊंचाई h है, एक बेलन बना है जिसकी ऊंचाई h है, एक और बेलन बना है जिसकी ऊंचाई h है और उसके आधार का क्षेत्रफल बराबर है पाई आर वर्ग। ग्यारह दशमलव नौ आयतन और धारिता। इन दो शब्दों में अधिक अंतर नहीं है। ए, किसी वस्तु द्वारा घिरी हुई जगह की मात्रा उसका आयतन कहलाता है। बी, किसी बर्तन में भरी गई वस्तु की मात्रा उसकी धारिता कहलाती है।
नोट, यदि किसी पानी रखे जाने वाले टिन के बर्तन में 100 सेंटीमीटर घन पानी भरा जा सकता है तो उस टिन के बर्तन की धारिता 100 सेंटीमीटर घन है। धारिता को लीटरों में भी मापा जाता है। लीटर और सेंटीमीटर घन में निम्नलिखित संबंध है। एक मिलीलीटर बराबर है एक सेंटीमीटर घन, एक लीटर बराबर है एक हज़ार सेंटीमीटर घन, अतः एक मीटर घन बराबर है दस लाख सेंटीमीटर घन बराबर है एक हज़ार लीटर। प्रयास कीजिए, संलग्न बेलनों का आयतन ज्ञात कीजिए। एक, यहाँ पर एक बेलन बना है जिसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर और ऊंचाई दस सेंटीमीटर है। दो, यहाँ पर एक बेलन बना है जिसकी ऊंचाई दो मीटर और वृत्त का क्षेत्रफल 250 मीटर वर्ग है। उदाहरण आठ, एक ऐसे घनाभ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए जिसका आयतन 275 सेंटीमीटर घन और आधार का क्षेत्रफल 25 सेंटीमीटर वर्ग है। हल, घनाभ का आयतन बराबर है आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई, अतः घनाभ की ऊंचाई बराबर है घनाभ का आयतन बटा आधार का क्षेत्रफल बराबर है 275 बटा 25 बराबर है 11 सेंटीमीटर। इस प्रकार घनाभ की ऊंचाई 11 सेंटीमीटर है। उदाहरण नौ, एक घनाभाकार गोदाम जिसकी माप 60 मीटर गुणा 40 मीटर गुणा 30 मीटर है के अंदर कितने घनाभाकार डिब्बे रखे जा सकते हैं यदि एक डिब्बे का आयतन शून्य दशमलव आठ मीटर घन है। हल, एक डिब्बे का आयतन बराबर है शून्य दशमलव आठ मीटर घन, गोदाम का आयतन बराबर है साठ गुणा चालीस गुणा तीस बराबर है बहत्तर हज़ार मीटर घन। पृष्ठ संख्या एक सौ निन्यानवे। गोदाम के अंदर रखे जा सकने वाले डिब्बों की संख्या बराबर है गोदाम का आयतन बटा एक डिब्बे का आयतन बराबर है साठ गुणा चालीस गुणा तीस बटा शून्य दशमलव आठ बराबर है नब्बे हज़ार। इस प्रकार गोदाम के अंदर रखे जा सकने वाले डिब्बों की संख्या नब्बे हज़ार है। उदाहरण दस, चौदह सेंटीमीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार कागज़ को चौड़ाई के अनुदिश मोड़कर 20 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक बेलन बनाया जाता है। बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए, आकृति 11.45 पर गौर कीजिए। पाई के लिए 22 बटा सात लीजिए।
हल, कागज़ का चौड़ाई के अनुदिश मोड़कर बेलन का निर्माण किया गया है, इसलिए कागज़ की चौड़ाई बेलन की ऊंचाई होगी और बेलन की त्रिज्या 20 सेंटीमीटर होगी। बेलन की ऊंचाई बराबर है h बराबर है 14 सेंटीमीटर, त्रिज्या बराबर है r बराबर है 20 सेंटीमीटर, बेलन का आयतन बराबर है v बराबर है पाई आर वर्ग h बराबर है बाईस बटा सात गुणा बीस गुणा बीस गुणा चौदह बराबर है सत्रह हज़ार छह सौ सेंटीमीटर घन। अतः बेलन का आयतन सत्रह हज़ार छह सौ सेंटीमीटर घन है। आकृति ग्यारह दशमलव चार पाँच। यहाँ पर एक आयत बना है जिसकी चौड़ाई चौदह सेंटीमीटर है। इसके बाद एक बेलन बना है जिसकी ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर और त्रिज्या 20 सेंटीमीटर है। उदाहरण ग्यारह। ग्यारह सेंटीमीटर गुणा चार सेंटीमीटर माप वाले आयताकार कागज़ के टुकड़े को बिना अतिव्यापन किए मोड़कर चार सेंटीमीटर ऊंचाई का बेलन बनाया जाता है। बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। हल, कागज़ की लंबाई बेलन के आधार की परिधि बन जाती है और चौड़ाई ऊंचाई बन जाती है। मान लीजिए बेलन की त्रिज्या बराबर है आर और ऊंचाई बराबर है एच। बेलन के आधार की परिधि बराबर है दो पाई आर बराबर है ग्यारह अथवा दो गुणा बाईस बटा सात गुणा आर बराबर है ग्यारह। इसलिए आर बराबर है सात बटा चार सेंटीमीटर, बेलन का आयतन बराबर है वी बराबर है पाई आर वर्ग एच बराबर है बाईस बटा सात गुणा सात बटा चार गुणा सात बटा चार गुणा चार सेंटीमीटर घन बराबर है अड़तीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर घन। अतः बेलन का आयतन अड़तीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर घन है। प्रश्नावली ग्यारह दशमलव चार एक। आपको एक बेलनाकार टैंक दिया हुआ है। निम्नलिखित में से किस स्थिति में आप उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे और किस स्थिति में आयतन? ए, यह ज्ञात करने के लिए कि इसमें कितना पानी रखा जा सकता है। बी, इसका प्लास्टर करने के लिए वांछित सीमेंट बोरियों की संख्या। सी, इसमें भरे पानी से भरे जाने वाले छोटे टैंकों की संख्या।
पृष्ठ संख्या 200। दो, बेलन ए का व्यास 7 सेंटीमीटर और ऊंचाई 14 सेंटीमीटर है। बेलन बी का व्यास 14 सेंटीमीटर और ऊंचाई 7 सेंटीमीटर है। परिकलन किए बिना क्या आप बता सकते हैं कि इन दोनों में किसका आयतन अधिक है? दोनों बेलनों का आयतन ज्ञात करते हुए इसका सत्यापन कीजिए। जांच कीजिए कि क्या अधिक आयतन वाले बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल भी अधिक है। तीन, एक ऐसे घनाभ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए जिसके आधार का क्षेत्रफल 180 सेंटीमीटर वर्ग और जिसका आयतन 900 सेंटीमीटर घन है। चार, एक घनाभ की विमाएं 60 सेंटीमीटर गुणा चौवन सेंटीमीटर गुणा 30 सेंटीमीटर है। इस घनाभ के अंदर 6 सेंटीमीटर भुजा वाले कितने छोटे घन रखे जा सकते हैं? पांच, एक ऐसे बेलन की ऊंचाई ज्ञात कीजिए जिसका आयतन एक दशमलव पाँच चार मीटर घन और जिसके आधार का व्यास 140 सेंटीमीटर है। छह, एक दूध का टैंक बेलन के आकार का है जिसकी त्रिज्या एक दशमलव पाँच मीटर और लंबाई सात मीटर है। इस टैंक में भरे जा सकने वाले दूध की मात्रा लीटर में ज्ञात कीजिए। सात, यदि किसी घन के प्रत्येक किनारे को दुगना किया जाए तो एक, इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने गुना वृद्धि होगी? दो, इसके आयतन में कितने गुना वृद्धि होगी? आठ, एक कुंड के अंदर 60 लीटर प्रति मिनट की दर से पानी गिर रहा है। यदि कुंड का आयतन 108 मीटर घन है तो ज्ञात कीजिए कि इस कुंड को भरने में कितने घंटे लगेंगे। हमने क्या चर्चा की? एक, समलंब का क्षेत्रफल। एक, समलंब का क्षेत्रफल बराबर है समांतर भुजाओं की लंबाइयों के योग का आधा गुणा उनके बीच की लंबवत दूरी। दो, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर है विकर्णों के गुणनफल का आधा। दो, एक ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल इसके फलकों के क्षेत्रफलों के योग के समान होता है। तीन, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है दो, कोष्ठक में एल बी जमा बी एच जमा एच एल। घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है छह एल वर्ग बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर है दो पाई आर कोष्ठक में आर जमा एच। यहाँ पर एक घन बना है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई एल है। इसके बाद एक घनाभ बना है जिसकी लंबाई एल, चौड़ाई बी और ऊंचाई एच है। इसके बाद एक बेलन बना है जिसकी ऊंचाई एच और त्रिज्या आर है। चार, किसी ठोस द्वारा घिरी हुई जगह की मात्रा इसका आयतन कहलाती है। पाँच, घनाभ का आयतन बराबर है L गुणा बी गुणा एच, घन का आयतन बराबर है L घन, बेलन का आयतन बराबर है पाई आर वर्ग एच। छ, एक एक सेंटीमीटर घन बराबर है एक मिलीलीटर। दो, एक लीटर बराबर है एक हजार सेंटीमीटर घन। तीन, एक मीटर घन बराबर है दस लाख सेंटीमीटर घन बराबर है एक हजार लीटर। यह अध्याय यहीं समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.